एपिसोड की स्टार्ट में हम लोग देखते हैं कि चिनचैन उसे कहता है कि तेरे अब तक का जितने भी अटैक है वो सारे मैंने ख़त्म कर दिए, तो तू क्या सोच रहा है कि इस अटैक को मैं तेरे ख़त्म नहीं कर पाऊंगा। जिसमें वो वहाँ पे अपनी स्वॉर्ड में अपनी लाइटनिंग ब्लड लाइन की जो पावर होता है वो एक्टिवेट कर देता है और फिर एक ही स्लैश उसे घुमा के मारता है, जिसपे वो उसी अटैक से ऊपर से नीचे गिर जाता है और नीचे गिरते ही कहता है कि हो मैं आखिर में हार ही गया तुमसे। जिस पे बाहर हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे जो लोग खड़े होते हैं वो देख के हैरान होते हैं, जो कि लीशन सेक्ट होते हैं कि आखिर चिनचैन ने इसे हरा कैसे दिया, और इतने हैरान होते हैं कि ये तो एक अभी सिर्फ स्वयं लेवल की अर्ली स्टेज पे है और इसने एक लेट स्टेज के आदमी को आज इतनी आसानी से हरा दिया, ये तो बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग इंसान है।
और वही ब्लैक रोब वाला कह रहा होता है कि इस लड़के की ग्रोथ तो बहुत तेज़ी से हो रही है, मुझे जब ये एंशिएंट नाइट से बाहर आ जाएगा मुझे इसे यहीं ख़त्म करना होगा।
और हम वहाँ पे दूसरी तरफ देखते हैं कि हुआ तिंदु और you when Fang का जो कंपटीशन चल रहा होता है, वहाँ पे जो you when Fang होता है वो उसे कहता है कि मैं तेरी एरोगेंस सब निकाल के रहूँगा यहाँ पे हुआ तिंदु, और उसे कहता है कि मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, तू ये सोच रहा है कि सिर्फ तुम्हारे वहीं पे ही होते हैं टैलेंटेड इंसान, हमारे फाइव किंगडम में भी है। और उस पर अटैक करने के लिए जाता है, अपनी एक पावर से उस पर अटैक करता है बहुत पावरफुल, जिस पर वो उसके अटैक को एक हाथ से वहीं पर ब्लॉक कर देता है। उसके बाद उसी के अटैक को उसके ऊपर करता है, जिस पर वो उसे डोज करके फिर हवा में उड़ के उसके ऊपर बहुत सारी किक से अटैक करता है, जिस पे वहाँ पे जो हुआ तिंदु होता है वो भी उसके उन सभी अटैक को वहाँ पे अपने पावर जो उस पर अटैक होते हैं उनसे करता है और उन्हें ब्लॉक कर देता है। जिसके बाद वहाँ से हम देखते हैं कि जो युआन फैंग होता है वो उस पर अपनी किक से अटैक करने के लिए आता है और वो उसे रोक देता है तिंदु, तो उसे वो दूर फेंक देता है। फिर अपनी पावर को कलेक्ट करके एक अटैक उसके ऊपर करता है, जिससे वो अटैक अपने पैर से रोकने की कोशिश करता है युआन फैंग, लेकिन वो उस अटैक को रोक नहीं पाता और नीचे गिर जाता है। और हम देखते हैं कि वो बहुत ज़्यादा उसमें चिल्ला रहा होता है पेन में और वो गेम से बाहर हो जाता है।
उसके बाद हम देखते हैं कि जो लीशियन सेक्ट के लोग होते हैं वो खुश हो रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि यही तो बात है हमारे लीशियन सेक्ट की, ये लोग वहाँ पे फाइव किंगडम के लोग कैसे हमारे इन सेक्ट को हरा सकते हैं, और खुश हो रहे होते हैं कह के।
और हम वहाँ पे फिर दूसरी तरफ देखते हैं कि जो वी चिंगशिया होता है और यहाँ पे यंग मास्टर दीशान होते हैं, उन दोनों की लड़ाई होने लगती है आपस में। तो वहाँ पे वो उस पर अटैक करने जाता है वी चिंगशिन यंग मास्टर वी पे, तो वो कहते हैं कि तेरी स्पीड सच में अच्छी है, लेकिन तू अभी भी कमज़ोर है मुझसे लड़ने में। जिस पे वो वहाँ पे अपनी एक पावरफुल अटैक से उस पर करता है, जिस पे वो ही अपनी बैल वाली ट्रिक इस्तेमाल करता है और उसके अटैक से डोज हो जाता है। और वो बहुत खुश होकर बता रहा होता है कि मेरे इस बैल के डिफेंस को कोई नहीं तोड़ सकता, चाहे वो कितने ही ज़्यादा पावरफुल हो, वो मार्शल, मार्शल आर्टिस्ट के चाहे वो वुजोंग रेल में क्यों ना हो। जिस पे वहाँ पे वो उसे कहते हैं कि तू बहुत ज़्यादा अपने आप पे घमंड कर रहा है, और वो कहते हैं कि अगर तुझे मुझसे लड़ना है तो तुझे कम से कम मिडल स्टेज में वुजोंग होना चाहिए। और वो इस पर फिर अपनी पावर से एक बहुत ही तेज़ी से अटैक करते हैं और उसे हरा देते हैं।
और वहाँ पे बाहर लोग इन सब दोनों की फाइट देख के कह रहे होते हैं कि सच में फाइट तो बहुत ज़्यादा खतरनाक थी, और वो ये देख के बहुत हैरान होते हैं कि इन दोनों की पावर कितनी थी। और एक वहाँ पे हंस रहा होता है और कह रहा होता है कि यही तो हमारे वहाँ वी किंगडम के यंग मास्टर दीशन है, ये सबसे ज़्यादा पावरफुल है, और खुश हो रहे होते हैं ये बताते हुए उन सभी लोगों को।
और हम फिर तभी देखते हैं कि
हम देखते हैं कि वो तीनों वहाँ से मैच जीत जाते हैं। उसके बाद फिर हम देखते हैं कि फिर लोगों को चुना जाता है, जिसमें
अब की बार जो मैच में होता है वहाँ पे यंग मास्टर लैंग के सामने उनका एक किंगडम का आता है। उसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ पे जो वे होते हैं बाकी के जो छः चार बचे हुए बंदे होते हैं वो फाइव किंगडम के होते हैं, जहाँ पे यू चिंगशु के सामने गुशन परफेक्शन का भी आता है और वैंग चीमिन के सामने भी गुशन परफेक्शन का आता है। जिस वहाँ पे जो लोग होते हैं वो ये सोच रहे होते हैं कि अब की बार तो जो ये टॉप सिक्स जो कंटेस्टेंट होंगे उसमें से तीन तो यहाँ पे फाइव किंगडम में से होगा और हमारे भी यहाँ पे वी डायनेस्टी से भी तीन है, ये रेट अच्छा नहीं चल रहा है। वैंग चीमिन वाले और वहाँ उसकी दोनों के आपस में लड़ाई होने लगती है, जिसमें वो वैंग चीमिन को वहीं पे घायल कर देता है और सोचता है कि वो हार गया, लेकिन वैंग चीमिंग जो होता है वो अपना सोर्ड इंटेंट उस पर इस्तेमाल करता है, जिससे वो वहीं पे ब्लॉक कर रहा होता है। और हम वहाँ पे दूसरी तरफ देखते हैं कि
और हम लोग देखते हैं कि यंग मास्टर लैंग भी वहाँ पे किसी से लड़ रहे होते हैं और वो उससे बहुत अच्छी तरीके से लड़ते हैं और उसे आसानी से हरा भी देते हैं।
वहाँ पे वो यू चिंगसू पे भी अटैक कर देता है और यू चिंगसू भी अपनी पावर से उसके अटैक को रोक रही होती है और उसे डोज करने की कोशिश करती है। और तभी हम वहाँ पे दूसरी तरफ देखते हैं कि
और जो वी कंट्री के जो जनरल होते हैं वो कह रहे होते हैं कि यू चिंगशू का टैलेंट सच में अच्छा है, लेकिन वो यहाँ पे ऐसे आदमी से मिली जिससे उसका जीतना मुश्किल है।
और फिर तभी हम लोग देखते हैं कि यहीं पे हमारा एपिसोड भी ख़त्म हो जाता है। Thank you दोस्तों।